आज का PRERAK PRASANG है स्वतंत्रता अमूल्य है। स्वतंत्रता अमूल्य है, किंतु जो लोग स्वतंत्रता चाहते हैं उनसे वह मूल्य मांगती है। कैसा मूल्य? मात्र धन, शक्ति अथवा समय ही नहीं। स्वतंत्रता जो मूल्य मांगती है उसमें सर्वस्व ही आ जाता है, प्राणों की भी आहुति देनी पड़ती है। ऐसे ही सर्वस्व बलिदान के महंगे मूल्य पर मिला करती है स्वतंत्रता। स्वतंत्रता व्यक्ति का प्राण होती है, जीवन होती है। एक परतंत्र गुलाम व्यक्ति का जीवन क्या जीवन कहा जा सकता है? किसी समय भारतवर्ष अंग्रेजों के अधीन था। स्वीकार करना ही होगा कि हम भारतवासी उस अवधि में अंग्रेजों के, विदेशियों के गुलाम थे। वह गुलामी का जीवन भी क्या कोई जीवन था? हजारों, लाखों और करोड़ों भारतीयों को वह जीवन जीना नहीं था। स्वतंत्रता के लिए बड़े से बड़ा बलिदान करने को सहर्ष उद्यत यतीन्द्रनाथ दास को भी वह जीवन नहीं जीना था। एक ललकार और चुनौती के साथ वे स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े थे। अंग्रेजी सरकार ने उन्हें तथा अन्य अनेक स्वातंत्र्य योद्धाओं को जेल में ठूस दिया था। यतीन्द्रनाथ दास को स्वयं अपने सुख दुख की तो कोई चिंता नहीं थी, किंतु अन्य व्यक्तियों पर जो अत्याचार अंग्रेजी सरकार कारागृह में कर रही थी उन्हें वह सहन नहीं कर सके। परिणामतः उन अत्याचारों के विरोध में उन्होंने अनशन प्रारंभ कर दिया। सारे देश में बवंडर सा उठ खड़ा हुआ। सरकार भी सहमी। सरकार ने यतीन्द्रनाथ दास द्वारा प्रस्तुत किए गए आरोपों की जांच हेतु एक समिति गठित की। उस समिति ने अभिशंसा की यतीन्द्रनाथ दास तथा अन्य स्वतंत्रता सेनानियों को मुक्त किया जाए, किंतु सरकार ने इस अभिशंसा को स्वीकार नहीं किया। दिन व्यतीत होते चले गए। यतीन्द्रनाथ दास की अनशनजन्य कमजोरी बढ़ती चली गई। देश में तूफान उबड़ने लगा। तब अंग्रेजी सरकार ने यतीन्द्रनाथ दास को रुपये दस हजार की जमानत राशि पर मुक्त करने की घोषणा की, किंतु धन्य था वह भारत माता का सपूत बलिदानी यतीन्द्रनाथ दास कि उसने इस अपमानजनक शर्त पर जेल से मुक्ति के प्रस्ताव को ठुकरा दिया। तिरसठ दिन के अनशन के पश्चात मृत्यु से पूर्व उसने अपनी अंतिम ललकार दी, जीवन जा रहा है तो चला जाए, भारत माता की स्वतंत्रता के लिए यह समर्पित है, किंतु सिद्धांतों के साथ समझौता नहीं किया जा सकता। इतना ही था आज का PRERAK PRASANG। बने रहे मेरे साथ, शीघ्र मुलाकात होगी एक नए PRERAK PRASANG के साथ।